देखिए, यहाँ मैंने एक पीस लिया। ये पर्दे का फैब्रिक है तो इसके अन, इसके साथ मैं एक अस्तर जोड़ूँगी। यहाँ आप क्विल्ट किया हुआ पीस भी ले सकते हैं। इसका मेजरमेंट है यहाँ से 25 इंच 25 इंच इसकी विड्थ है और यहाँ से 34 इंच, यहाँ से 34 इंच। यहाँ मैंने फोल्ड किया, यहाँ मैंने फोल्ड किया। ये 25 इंच की साइड है तो हम यहाँ से ये डबल है, ये डबल है तो मैं यहाँ से इसके चार इंच के दो पीसेस कट करती हूँ। ठीक है, यहाँ मैंने यहाँ से चार इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की। यहाँ मैं कटिंग करती हूँ ऐसे। ये मैंने दो पीसेस कटिंग किए, दो पीसेस। इसका मेजरमेंट है 25 इंच बाय चार इंच का। यहाँ सेपरेट पीसेस भी आप ले सकते हैं। ये होने के बाद ये जो बाकी का पीस बचा है इसके भी हम दो सेपरेट पीसेस करेंगे। यहाँ से यहाँ से मैं कट करती हूँ। तो ये यहाँ आप सेपरेट ऐसे चार पीसेस भी ले सकते हैं ऐसे। तो ये तेरह इंच बाय पच्चीस इंच के ये दो पीसेस लिए। यहाँ मैंने बीस इंच के दो बेल्ट लिए, यहाँ तैयार बेल्ट लिए हैं। यहाँ आपके पास फैब्रिक का बेल्ट आप बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं। ये मैंने बीस इंच का बेल्ट लिया। तैयार तैयार अगर बेल्ट आप लेते हैं, यहाँ कैंडल से लॉक कीजिए, नहीं तो ये सिलाई निकल जाएगी। और ये होने के बाद यहाँ से तीन इंच, यहाँ से तीन इंच, यहाँ से तीन, यहाँ से तीन हमने मार्क किया। इसको हम फोल्ड करेंगे। आप ऐसे भी ये बेल्ट रख सकते हैं। ऐसे हमने फोल्ड किया, यहाँ से हम सिलाई करेंगे यहाँ तक, यहाँ तक। और ये बेल्ट यहाँ से डेढ़ इंच का ये बेल्ट बेल्ट है। ऐसे हमने बेल्ट के ऊपर सिलाई की यहाँ से यहाँ तक। बेल्ट के ऊपर सिलाई होने के बाद ये दो पीसेस हम लेंगे। 25 इंच बाय ये तेरह इंच के हुए हैं। मार्किंग के बाहर ऐसे हम बेल्ट जोड़ेंगे दोनों के ऊपर। ऐसे ये दोनों बेल्ट हमने जॉइन किए। बेल्ट जोड़ने के बाद ये ऊपर के दो पार्ट्स हमने चार चार इंच इंच के कटिंग किए थे, ये हम इसके ऊपर जोड़ेंगे ऐसे यहाँ से, और ये दूसरा जो पीस है इसके ऊपर यहाँ से ऐसे।
ऐसे हमने ये स्ट्रिप जॉइन की। जोड़ने के बाद ये बेल्ट ऊपर की साइड में, ये सिलाई नीचे और ये जो पीस है इसके ऊपर हम यहाँ यहाँ से हम, यहाँ से हम टॉप स्टिच करेंगे दोनों के ऊपर। ऐसे यहाँ हमने टॉप स्टिच किया, सिलाई नीचे की। ये होने के बाद इसकी हाइट हम देखेंगे, ये 16 इंच है, 16 इंच है बाय 25 इंच, 16 इंच बाय 25 इंच के हम दो अस्तर के पीसेस लेंगे। ये हमने सात इंच बाय सात इंच का एक फैब्रिक का पीस लिया और एक अस्तर लिया। ये ऐसे डिज़ाइन है तो हमने ये पॉकेट के लिए ऐसे डिज़ाइन ली। सात इंच की जीपर, फैब्रिक के सीधी साइड के ऊपर जीपर की सीधी साइड ऐसे रखते हैं और इसके ऊपर अस्तर की सीधी साइड सिलाई करेंगे। यहाँ सिलाई होने के बाद ये अस्तर अंदर की साइड ऐसे करते हैं, यहाँ टॉप स्टिच और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ऐसे ये पीस बनाने के बाद रनर हम यहाँ से डालेंगे। ये होने के बाद ये हमने तैयार पाइपिंग ली है। यहाँ फैब्रिक की पाइपिंग भी आप बना सकते हैं। चारों साइड से हम ऐसे पाइपिंग करेंगे। सिलाई यहाँ से यहाँ से हम सिलाई करेंगे। यहाँ हमने ये एक पीस बनाया, चारों साइड से पाइपिंग की। पाइपिंग होने के बाद यहाँ सेंटर का मार्क किया, इसके ऊपर भी सेंटर का मार्क किया, ऐसे फोल्ड यहाँ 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 और यहाँ। ये हम ऐसे रखेंगे ऐसे, और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये होने के बाद ये पॉकेट हमने जॉइन किया, ऐसे एक पॉकेट बना। इसके बाद ये जो अस्तर हमने लिया था, दो अस्तर के पीसेस लिए, इसका मेजरमेंट है यहाँ से 16 इंच बाय 25 इंच का, 25 इंच का। इसके ऊपर हम एक छोटा सा पॉकेट जोड़ेंगे। साढ़े पाँच इंच बाय साढ़े पाँच इंच का एक पीस लिया, यहाँ सेंटर का मार्क किया, नीचे से साढ़े चार इंच का मार्क और ये सेंटर का मार्क, ये हम ऐसे रखेंगे। ये जो फैब्रिक है नॉन वोवन का, इसके थ्रेड्स नहीं निकलते हैं तो हमने फोल्ड नहीं किया। अगर आप फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं तो इसका फोल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ सेंटर का मार्क, यहाँ सेंटर का मार्क, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये दो फैब्रिक के पीसेस लिए, चार इंच बाय ढाई इंच के, two point five inches by four inch, ये आप छोटा बड़ा फैब्रिक ले सकते हैं। यहाँ से फोल्ड किया, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, दोनों साइड हम सिलाई करेंगे दोनों के ऊपर। स्ट्रिप बनाने के बाद ये हमने 25 इंच की जिपर ली, जिप की सीधी साइड फैब्रिक के सीधी साइड के ऊपर ऐसे रखी, इसके ऊपर ये प्लेन अस्तर का पीस है, ये सीधी साइड हम इसके पीछे रखेंगे, ऐसे सिलाई करेंगे। यहाँ सिलाई की सिलाई होने के बाद अस्तर ऐसे अंदर की साइड यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे हमने यहाँ टॉप स्टिच किया। ये दूसरा अस्तर का पीस ये पॉकेट की साइड ऐसे रखी, इसके ऊपर ये जिप की बैक साइड और ये पीस हम ऐसे रखेंगे, ये साइड ऐसे सिलाई करेंगे। यहाँ सिलाई होने के बाद ये अस्तर ऐसे ऊपर की साइड में और ये जो फैब्रिक का पीस है वो ऐसे, इसके ऊपर भी हम टॉप स्टिच करेंगे। दो रनर हम इसमें डालेंगे। ऐसे हम इस टाइप के हम बैग बनाते हैं तो दो रनर डालेंगे तो अच्छा है, क्योंकि ये नीचे तक ओपन होती है, तो दो रनर डालेंगे तो आप, आपको जितनी चाहिए उतने आप ये बैग ओपन कर सकते हैं। तो हम दोनों साइड से एक एक रनर डालेंगे। दोनों साइड से एक एक रनर डाला। रनर डालने के बाद ये दो स्ट्रिप हमने बनाए थे ऐसे फोल्ड, और ये जो जिपर जिपर है इसके ऊपर ये फोल्ड साइड ऐसे रहेगी ऐसे, और ओपन साइड बाहर। यहाँ हम यहाँ और वो साइड में ये दोनों स्ट्रिप जोड़ेंगे। ऐसे ये स्ट्रिप जोड़ने के बाद ये फैब्रिक, दोनों फैब्रिक ऐसे एक साथ में लेंगे, अस्तर साथ में, और यहाँ यहाँ नीचे की साइड में यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ऐसे ही ये जो अस्तर है, अस्तर के ऊपर इतनी स्पेस इतनी स्पेस हम छोड़ेंगे, इतनी स्पेस छोड़ेंगे, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे हमने इतनी स्पेस छोड़ी है और यहाँ से ये ओपन है। इसके बाद ये साइड ऐसे रखते हैं। ये सिलाई जिपर के बैक साइड में ऐसे ओपन करेंगे। ये जो जिपर है इसके बैक साइड में ऐसे रखी और ये साइड, ये सिलाई जिपर के फ्रंट साइड में पिन से जोड़ती हूँ ऐसे।
ऐसे ऐसे ही ये दूसरी साइड करेंगे। ऐसे हमने यहाँ क्लिप से जॉइन किया, ऐसे ही यहाँ क्लिप से जॉइन किया। क्लिप से जोड़ने के बाद इसके ऊपर हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे हमने दोनों साइड से सिलाई की। ये सिलाई होने के बाद ये जो ओपन स्पेस रखी थी यहाँ से ये जिपर हम ओपन करेंगे और बैक सीधी साइड करेंगे। सीधी साइड करने के बाद ये जो ओपन स्पेस है इसके ऊपर हम ऐसे अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे यहाँ से यहाँ तक। ऐसे फोल्ड करते करते ही हम सिलाई करेंगे। ऐसे इसके ऊपर सिलाई की। सिलाई होने के बाद ये अस्तर हम ऐसे अच्छे से अंदर की साइड करेंगे। देखिए ऐसे अंदर से ये जो अस्तर है इसको भी ऐसे अच्छे से कॉर्नर पर प्रेस करेंगे और ये ऐसे होने के बाद यहाँ से चार इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की। यहाँ से चार इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ किया। ऐसे हमने ये बॉक्स बनाया। ऐसे ही चारों साइड में हमने चार चार इंच का मार्क किया और एक बॉक्स बनाया। इसके ऊपर हम कटिंग करेंगे। ऐसे ही ये जो चारों कॉर्नर्स हमने बनाए थे इसके ऊपर हम कटिंग करेंगे। ऐसे हमने चारों कॉर्नर्स कटिंग की। कटिंग होने के बाद ये जो अस्तर के साथ हम इसके ऊपर सिलाई करेंगे ऐसे कॉर्नर पर। ऐसे हमने बाहर से सिलाई की। सिलाई होने के बाद ये जो सिलाई के बाहर का एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम ऐसे कट करेंगे चारों साइड में ऐसे ऐसे एक्स्ट्रा सिलाई कटिंग होने, इस सिलाई के बाहर का फैब्रिक कटिंग होने के बाद हम ऐसे उल्टी साइड करेंगे। देखिए यहाँ उल्टी साइड करने के बाद ये जो जीपर की साइड है, जीपर की साइड है तो यहाँ पर ऊपर की साइड में ऐसे रखा, ये जो सिलाई है ऐसे रखा और यहाँ पर हम मार्क करेंगे। ऊपर की साइड जो जिपर की साइड में यहाँ से ये जो कॉर्नर है वहाँ से एक इंच का हम मार्क करेंगे और यहाँ पर यहाँ पाव इंच का, यहाँ से पाव इंच का और ये हम यहाँ से ऐसे यहाँ तक जोड़ देंगे।
ऐसे। इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे ऐसे ही यहाँ। यहाँ आने के बाद ये साइड अच्छे से ऐसे सिलाई हम हाथ में लेंगे और ये जो ऊपर की साइड है उसके ऊपर यहाँ एक इंच, यहाँ पाव इंच ऐसे हम लाइन ड्रॉ करेंगे, इसके ऊपर सिलाई करेंगे। ऐसे हमने चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई की, यहाँ और यहाँ। ये होने के बाद हम यहाँ से सीधी साइड करते हैं। ऐसे ये सुंदर सी बैग हमारी बनी है। यहाँ एक जिप का पॉकेट है, जैसे मैंने ये पॉकेट बनाया वैसा ही आप अंदर की साइड में भी एक पॉकेट बना सकते हैं। इतनी बड़ी ये बैग बनी है ये साइड से। इसका बेस है बहुत सुंदर। ये बैग मैंने बनाई थी तभी कुछ वीडियोस डिलीट हुए थे, तभी मैंने आपको बताया था सेम प्रोसीजर में मैं एक बड़ी साइज़ की बैग बनाऊंगी। तो इसकी ये जैसे बनाई है वैसे ही आप ऐसे छोटी साइज़ के बैग बना सकते हैं। इसकी ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ये वीडियो की लिंक दे दूंगी ताकि आपको भी समझ में आ जाएगा, जो स्किप हुई वीडियो आप देख सकते हैं।